Hello friends, welcome back to our YouTube channel The Teachers'Guide. जैसा कि आपने थंबनेल में देखा that what is PGT, TGT and PRT। PGT, TGT, PRT kya hai? और ये जनरल सा एक क्वेश्चन रहता है बहुत सारे बच्चों के मन में जो नए इंटर करते हैं, खासकर टीचर बनना चाहते हैं, टीचिंग के प्रोफेशन में आते हैं, तो कई बार वो ये शब्द सुनते हैं। तो आज की इस वीडियो में हम इन्हीं से संबंधित पूरी जानकारी लेने वाले हैं, चाहे वो इनके फुल फॉर्म की बात हो, चाहे वो इनकी योग्यता की बात हो और अलग-अलग लेवल पर मिलने वाली Salary की बात हो, या फिर जितनी भी तरह की एजुकेशनल क्वालिफिकेशन इससे जुड़े हुए सवाल हैं, उन सभी की चर्चा आज हम इस वीडियो में करने वाले हैं। सो, बने रहिए हमारे साथ। चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो उससे पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि यदि फर्स्ट टाइम चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और यदि अच्छा लगता है तो लास्ट में वीडियो को लाइक करके अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर करें। साथ ही आप किसी भी तरह की टीचिंग एग्ज़ाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो ये चैनल आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगा। So let's start our topic. Okay, so what is TGT? Okay, इसको हम एक छोटे से पीडीएफ के थ्रू जहाँ पर हमने कंटेंट को इकट्ठा किया है और जो नेसेसरी क्वेश्चंस हैं इनको यहाँ पर डिस्कस किया है। सो फर्स्ट ऑफ ऑल, यदि आप जो है किसी भी तरह के टीचिंग एग्ज़ाम के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आपको जानना ज़रूरी है कि PGT, TGT और PRT है क्या, क्योंकि आप अक्सर इन शब्दों को सुना करते होंगे। ओके, सो साथ ही साथ बहुत सारे क्वेश्चन हम डिस्कस करेंगे। What are the qualification of these PGT, TGT and PRT, and what is pay scale और Salary of these post. In post के लिए Salary पे स्केल क्या होता है अलग अलग पोस्ट का। So let's start the things. Okay, so सबसे पहले यदि हम बात करें PGT, TGT and PRT, तो ये जो तीनों नाम अलग अलग हैं वो एक एब्रीविएशन है, एक शॉर्ट फॉर्म है। स्पेशली ये PGT, TGT, PRT के लेवल ऑफ टीचर्स होते हैं ना, ये अलग अलग टीचर्स के लेवल हैं according to their eligibility to teach in respective classes. हमारे स्कूल में फर्स्ट टू ट्वेल्थ Class में पढ़ाने वाले जो टीचर्स होते हैं उन टीचर्स को का लेवल है असल में ये कि एक PGT टीचर कितने से कितने Class तक पढ़ा सकता है, TGT कितने से कितने तक पढ़ा सकता है और PRT कितने से कितना तक पढ़ा सकता है। सो ये इनका लेवल है। चलिए और भी हम इनको डिटेल में डिस्कस करते हैं वन बाई वन। सो यदि बात करें PGT की, so post graduation, post graduate teacher, इसको कई स्टेट्स में लेक्चरर भी बोलते हैं, लेक्चरर। सो इसके लिए यदि eligibility की बात करें या कहा जाए कि ये टीचर जो है आफ्टर PGT टीचर या आप PGT बनने के बाद, PGT टीचर बनने के बाद आप Class एलेवेंथ एंड ट्वेल्थ तक की क्लासेस को तक नहीं बोलूँगा, एलेवेंथ एंड Class ट्वेल्थ को पढ़ाने के लिए आप एलिजिबल होते हो, है ना। आपकी जिस भी स्कूल में पोस्टिंग होती है तो आप कक्षा ग्यारहवीं और बारहवीं को पढ़ा सकते हो PGT होने के बाद।
ओके, साथ ही यदि बात करें हम इसकी eligibility, यदि आप PGT टीचर बनना चाहते हैं तो आपके लिए क्या ज़रूरी है, तो आपका सबसे पहले पोस्ट ग्रेजुएशन होना ज़रूरी है, जो कि एक हाई लेवल डिग्री होती है, मास्टर आपका कंप्लीट होना ज़रूरी है। और जिस भी सब्जेक्ट से आप आगे टीचिंग करना चाहते हैं उस सब्जेक्ट में आपका पोस्ट ग्रेजुएशन होना ज़रूरी है। साथ ही one more qualification and that is B Ed. B Ed होना ज़रूरी है और आपका जहाँ से भी बी एड हुआ है वो एन सी टी ई से अप्रूव्ड होना चाहिए college. N C T actually national council for teacher education एक संस्था है जो टीचर ट्रेनिंग के, सॉरी हाँ, टीचर एजुकेशन के लिए जो ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट होते हैं उनको अप्रूव करता है। तो आपका जहाँ से भी आपने बीएड किया है वो एन सी टी ई से मान्यता प्राप्त होना चाहिए। ओके, ये दोनों तीनों चीज़ें लगती हैं आपके लिए PGT के लिए। ध्यान रहे यहाँ पर ctet की कोई आवश्यकता नहीं होती है। तो ये ctet kya hai इसको भी हम आगे डिस्कस करने वाले हैं। ओके, चलिए, सो अब बात करते हैं हम TGT की। आ, तो TGT जिसको हम बोलते हैं ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर, और कई स्टेट्स में खासकर एमपी में इसको वर्ग दो भी बोलते हैं, राजस्थान में इसको सेकंड ग्रेड भी बोलते हैं, एंड अदर स्टेट में इसको TGT ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर ही बोला जाता है। सो, यदि आप TGT टीचर बन जाते हैं तो इसके बाद आप कक्षा छः से दस तक, है ना, सिक्स टू टेन तक पढ़ाने के लिए आप एलिजिबल होते हैं। कक्षा छः से दस तक आपको पढ़ाने को मिलता है। यदि बात करें एक TGT टीचर बनने के लिए आपको एजुकेशनल क्वालिफिकेशंस कौन-कौन सी होनी चाहिए, तो सबसे पहले आपका ग्रेजुएशन होना चाहिए उसी सब्जेक्ट में जिस सब्जेक्ट में आप टीचर बनना चाहते हैं। फॉर एग्जांपल आप साइंस के टीचर बनना चाहते हैं तो आप साइंस से ग्रेजुएशन होना चाहिए, बायो और मैथमेटिक्स एज your wish, है ना, अकॉर्डिंग टू your wish. तो आपका जो है आपके सब्जेक्ट में ग्रेजुएशन होना चाहिए। साथ ही बात करें तो यहाँ पर जैसे आप लैंग्वेज का टीचर बनना चाहते हैं, फॉर एग्जांपल आप हिंदी या इंग्लिश का टीचर बनना चाहते हैं, तो यदि आप हिंदी का बनना चाहते हैं तो तीनों साल आपने हिंदी पढ़ी हो अपने ग्रेजुएशन में, यदि इंग्लिश तो तीनों साल एक कोर सब्जेक्ट के तौर पर आपने इंग्लिश पढ़ी हो तो आप लैंग्वेज के टीचर बन जाते हैं। लेकिन जो लोग सोशल साइंस का टीचर बनना चाहते हैं उनके लिए एक छोटा सा नोट है जो जनरली लिख के दिया जाता है। जैसे अभी आप कॉलेज में हैं और आप यदि अपने सब्जेक्ट्स ले रहे हैं ग्रेजुएशन टाइम पर हैं, तो इस बात का विशेष ध्यान रखें। और वो क्या है कि सोशल साइंस स्टडी का आप टीचर यदि बनना चाहते हैं तो आपके you should have studied minimum two S S T subject. आपको कम से कम दो सब्जेक्ट एस एस टी सब्जेक्ट को पढ़ना ज़रूरी है आपके ग्रेजुएशन लेवल पर, in your graduation level. Like जैसे एस एस टी सब्जेक्ट में पॉलिटिकल साइंस, ज्योग्राफी, इकोनॉमिक्स और हिस्ट्री, इन सब्जेक्ट्स में मिनिमम आपके दो सब्जेक्ट जो हैं आपके ग्रेजुएशन लेवल पर होनी चाहिए। और एक शर्त और है कि आउट ऑफ which उसमें से one must be either history और ज्योग्राफी। जो ये आपके दो सब्जेक्ट होंगे एसएसटी के, उसमें से आपका एक हिस्ट्री या ज्योग्राफी में से कोई एक होना कंपलसरी है। सो ये आपके लिए क्या है, TGT टीचर बनने के लिए, खासकर SST mean social science study का टीचर बनने के लिए ये ज़रूरी है कि आपके दो सब्जेक्ट मिनिमम ग्रेजुएशन लेवल पर हों। सो होपफुली ये समझ में आया होगा। जब भी आप यदि ग्रेजुएशन अभी कर रहे हैं तो इस चीज़ का बहुत ध्यान रखें जो आपके फ्यूचर में काम आने वाली है। ओके, चलिए अब आगे चलते हैं। और भी इसमें क्वालिफिकेशन है, केवल इतने से काम नहीं चलने वाला है। TGT टीचर बनने के लिए आपको ctet पेपर टू क्वालिफाई करना रहता है। इसके लिए सिक्सटी परसेंट, जिसको हम दूसरे शब्दों में कहें तो नब्बे नंबर आपको नाइन्टी मार्क्स चाहिए होते हैं। ctet kya hai? ये एक एलिजिबिलिटी सर्टिफिकेट है जो central government C B S E central board of secondary education conduct कराता है और हर छः माह में ये आ, होता है। आप चाहें तो इसको अप्लाई करके जो है क्वालिफाई कर सकते हैं, ज़्यादा टफ नहीं होता है। और आप हमारे चैनल से जुड़कर भी इससे रिलेटेड जो कंटेंट है और गाइडेंस है आप वो ले सकते हैं। सो ctet सर्टिफिकेट आपके पास होना ज़रूरी है। ये अलग-अलग पेपर अलग-अलग लेवल पर होता है। दो पेपर होते हैं, paper one and paper two. तो TGT के लिए आपको पेपर टू क्वालिफाई होना ज़रूरी है। चलिए बात करते हैं अब हम मोस्ट इम्पॉर्टेंट, जिसके बिना तो आप ना ही PGT ना ही TGT बन सकते हैं। सो, इसके लिए आपको बीएड होना ज़रूरी है। बीएड नहीं है तो बीए बीएड और बीएससी बीएड इंटीग्रेटेड कोर्स होते हैं, वो हो तो भी आप क्या है TGT टीचर बन सकते हैं। ये भी आपके जो होते हैं एनसीटी, मतलब जिस भी कॉलेज से आपने किए हैं वो एनसीटीई से अप्रूव्ड होना चाहिए। ओके, इसके अलावा और भी क्वालिफिकेशंस आपको देखने को मिल जाएंगी। इसके अलावा जैसे यदि आप ये नहीं किए हैं तो एलिमेंट्री एजुकेशन रिलेटेड बहुत सारे क्वालिफिकेशन है जो आपको नोटिफिकेशन प्रॉपर वे में दिए होंगे। ओके, सो ये आपके लिए TGT टीचर बनने के लिए कुछ इंपॉर्टेंट क्वालिफिकेशन है जो आपको ध्यान रखनी चाहिए। ओके, चलिए अब पल चलते हैं हमारे नेक्स्ट एंड लास्ट जो लेवल ऑफ टीचर है, that is PRT। Okay, so बात करें दी PRT, तो जिसे हम शॉर्ट में बोलते हैं प्राइमरी टीचर। तो प्राइमरी टीचर जो होता है वो कक्षा फर्स्ट, मतलब कक्षा एक से पाँच तक पढ़ाने के लिए एलिजिबल होता है, फर्स्ट टू फिफ्थ। एंड इसको यदि आप बनना चाहते हैं तो एजुकेशनल एलिजिबिलिटी के तौर पर आप किसी भी सब्जेक्ट से, किसी भी स्ट्रीम से ट्वेल्थ पास आउट हो, doesn't matter that is art और मैथमेटिक्स और साइंस, एनीथिंग। ओके, इसके साथ ही आपके पास कोई डिप्लोमा होना चाहिए एजुकेशन में, DElEd, diploma in elementary education और बैचलर एलिमेंट्री एजुकेशन है ना, या फिर डिप्लोमा डी एड, ज़्यादातर बच्चे जो हैं डी एड करते हैं, डिप्लोमा ऑफ एजुकेशन, है ना। सो इनमें से आपके पास यदि कोई भी डिप्लोमा है और सेम एन सी टी ई से अप्रूव्ड है तो आप क्या है इसके लिए एलिजिबल है। साथ ही साथ जैसे TGT में पेपर टू आपके लिए क्वालिफाई होना ज़रूरी था, यहाँ पर ctet पेपर वन आपके लिए क्वालिफाई होना ज़रूरी है। क्वालिफाई करने के लिए सिक्सटी परसेंट या फिर नाइन्टी मार्क्स होना ज़रूरी है। ctet पेपर जो हर सिक्स मंथ में कंडक्ट किया जाता है सी बी एस ई द्वारा, आप फॉर्म फिल करके इसको ईजिली जो है पढ़ के क्वालिफाई कर सकते हैं। ओके, चलिए, तो ये रही हमारे तीन अलग-अलग चीज़ें। अब जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग आती है जिसके लिए होपफुली आपने इसको क्लिक किया होगा, एंड that is salary और पे स्केल। क्योंकि हर कोई भी एस्पिरेंट हो, जब वो किसी जॉब के लिए प्रिपरेशन कर रहा है तो उसका ध्यान कहीं ना कहीं Salary पर तो होता ही है और सभी की ज़रूरत है। तो चलिए एक छोटी सी झलक जो है, एक नज़र हम उस पर भी डालें। तो ये शॉर्ट में हमने यहाँ पर डिटेल कर लिया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं P R T, T G T and P G T, है ना। फर्स्ट कॉलम जो है PRT के लिए, second T G T and third P G T के लिए है। तो हम यहाँ पर हम थोड़ा कंफ्यूज होंगे, सो हम ऐसा करते हैं ओवरऑल जो हमारा टोटल नीचे दिया हुआ है उसको देख करके हम एक अनुमान लगा सकते हैं, है ना। सो बात यदि करें हम ग्रेड पे की, सो that is forty two hundred, और यदि बात करें PGT के ग्रेड पे की तो वो है फोर फोर्टी सिक्स हंड्रेड, थोड़ा सा फ़र्क रहता है, ज़्यादा कुछ नहीं। और यदि बात करें PGT का तो फोर्टी एट हंड्रेड। TGT और PGT में थोड़ा सा फ़र्क रहता है, आप देख सकते हैं, थोड़ा ही थोड़ा फ़र्क रहता है सभी में, है ना। यदि बात करें बेसिक पे की जो इन हैंड रहेगा आपको, so thirty five thousand four hundred and TGT की बात करें तो फोर्टी फोर थाउजेंड नाइन हंड्रेड, और यदि बात करें PGT की तो फोर्टी सेवन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड, ये आपका बेसिक पे रहता है। यदि बात करें हम revise D A dream dearness allowance जो आपको एडजस्टमेंट के लिए अभी दिया जाता है, सो वो PRT के लिए थर्टीन थाउजेंड और वहीं PGT के लिए सेवनटीन और सॉरी TGT के लिए सेवनटीन, PGT के लिए एटीन थाउजेंड। यदि बात की जाए जो होम रेंट अलाउंस मिलता है आपको घर के लिए अलग से, वो PRT के लिए आठ हज़ार, वहीं TGT के लिए दस हज़ार है और PGT के लिए ग्यारह हज़ार है, ठीक है ना। ट्रैवल अलाउंस अलग रहता है इसका, छत्तीस सौ रुपये है PRT के लिए, छत्तीस सौ TGT, छत्तीस सौ PGT, है ना। तो सेम है यहाँ पर। तो अप्रॉक्स यदि हम देख कर चलते हैं तो approx fifty three thousand something PRT के लिए पड़ता है, sixty six thousand something for TGT and seventy thousand for PGT. एक रफ डेटा है, और यदि इतना नहीं तो आपको ये जो बेसिक ऊपर दिखाया जा रहा है वो क्लियर है, है ना, कि आपका इतना तो रहेगा ही रहेगा, लेकिन अलग-अलग तरह के अलाउंस मिला करके आपका जो है ज़्यादा पहुंच जाता है। सो ये एक शॉर्ट व्यू हमने लिया जिससे आपको एक अंदाज़ा मिल जाएगा, साथ ही साथ ये आपके लिए एक मोटिवेशन के तौर पर भी काम करेगा, है ना। हर एस्पिरेंट के लिए जो Salary स्ट्रक्चर होता है, पे स्केल कहीं ना कहीं एक मोटिवेशन का काम करता है। सो, यदि आप अभी ग्रेजुएशन में हैं या फिर आप अभी करंट में प्रिपरेशन कर रहे हैं तो लग जाइए, क्योंकि kvs का जो नोटिफिकेशन है आ चुका है, काफ़ी अच्छी पोस्ट उसमें भी दी है, है ना, काफ़ी वैकेंसीज़ हैं, आप उसको क्रैक कर सकते हैं, है ना। और आप अपनी प्रिपरेशन के लिए हमारे चैनल के साथ जुड़कर काफ़ी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशंस ले सकते हैं। साथ ही साथ हम क्लासेस भी लाने वाले हैं। सो, आप सभी का thanks जो आपने लास्ट तक इस वीडियो को देखा। होपफुली आपको ये वीडियो जो है हेल्पफुल रहा होगा। तो मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में एक नए कंटेंट के साथ। तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।